और अब छोटा दल लेकिन बड़ा बल, जी हाँ, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर, ये कहावत आपने जरूर सुनी होगी। और इस कहावत को UP के लोकसभा चुनाव में इस बार न सिर्फ आजमाया जाएगा बल्कि इसका सबसे बड़ा इम्तिहान भी 2024 में ही होगा, क्योंकि ये मोदी के हैट्रिक को रोकने की जंग है जिसे हर हाल में इंडिया गठबंधन जीतना चाहता है। दरअसल जैसे ही UP में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में सीट शेयरिंग की डील डन हुई, अब तक जो छोटी पार्टियां इस उधेड़ बुन में थीं कि किसका साथ उनके सियासी भविष्य के लिए बेहतर है, उन्होंने तुरंत अपना निर्णय लेना शुरू कर दिया। इससे इनकार नहीं किया जा सकता, हालांकि छोटे सियासी दलों का ये साथ UP की 80 सीटों में चाहे NDA या इंडिया गठबंधन किसी का भी खेल बना और बिगाड़ सकता है। ऐसे में इन छोटे दलों का बल कितना बड़ा है, आज इसी का एनालिसिस हमारी स्पेशल स्टोरी में।
2024 के लिए UP की सियासी भूमि तैयार है। सभी पार्टियां अपने अपने कुनबे को मजबूत करने में जुटी हैं, चाहे इंडिया गठबंधन हो या फिर बीजेपी की अगुवाई वाली NDA गठबंधन, सभी अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। हालांकि जो इंडिया गठबंधन जयंत के NDA में जाने से UP में टूटता नजर आ रहा था, वो कांग्रेस और समाजवादी पार्टी में गठबंधन के साथ मजबूत हो गया।
कांग्रेस यहां पर उत्तर प्रदेश में 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। अन्य जो बची हुई तिरसठ सीटें हैं, इन पर समाजवादी पार्टी के अन्य दलों के भी हम सब में डटकर मुकाबला करेंगे और भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देंगे।
जैसे ही UP में इंडिया गठबंधन में ऑल इज वेल की खबर आई, UP का सियासी पारा हाई हो गया। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच उत्तर प्रदेश में गठबंधन हो जाने के बाद अब छोटे-छोटे दलों का भी रुझान उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन की तरफ बढ़ रहा है। छोटे दलों से गठबंधन करके समाजवादी पार्टी और कांग्रेस बीजेपी और NDA को उत्तर प्रदेश में जवाब देने की कोशिश कर रही है।
इंडिया गठबंधन में एक शब्द है इंक्लूसिव, समावेशी। जो भी दल, जो भी राजनेता समाजवादी पार्टी इंडिया अलायंस की मदद करना चाहते हैं, समाजवादी पार्टी के दरवाजे उनके लिए खुले हैं, बशर्ते उनकी भावना, उनकी अंतर्मन से जो लोकतंत्र की हत्या की जा रही है उसको बचाने का भाव हो।
सपा और कांग्रेस की सीटें तय हो जाने के बाद सबके बीच में एक सकारात्मक संदेश गया है कि एक फोर्स के रूप में इंडिया गठबंधन उत्तर प्रदेश में लड़ने जा रहा है, तो अब बहुत सारे दल जुड़ने के लिए तैयार हैं।
UP की सियासत में छोटे दलों की भूमिका अहम हो जाती है, क्योंकि UP में जाति आधारित राजनीति का खासा प्रभाव देखने को मिलता है। ऐसे में भले ही छोटे दल अकेले चुनाव जीतने का दम रखते हों, लेकिन अगर ये किसी बड़ी पार्टी के साथ जुड़ जाएं तो फिर समर्थन देकर उसे चुनाव जितवाने की ताकत रखते हैं। 2014 से लेकर 2019 तक UP में बीजेपी ने इन छोटे दलों को साथ लेकर जीत का परचम लहराया था और अब समाजवादी पार्टी भी इसी फॉर्मूले पर काम कर रही है ताकि NDA की जीत की हैट्रिक को रोका जा सके।
इंडिया गठबंधन के साथ जो छोटे दल शामिल हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करते, कुछ पॉकेट्स में उनकी पकड़ है। लेकिन NDA के साथ जो छोटी पार्टियां हैं उनका पैन UP असर है।
आखिर कैसे UP में इंडिया गठबंधन बीजेपी के खिलाफ चक्रव्यूह तैयार कर रहा है, उसे जानना और समझना भी जरूरी हो जाता है।
तो UP में पिछले दो लोकसभा चुनाव के नतीजों को अगर आप देखें तो NDA गठबंधन बम्पर जीत दर्ज करता है, लेकिन इस बार इंडिया गठबंधन ने भी कमर कसी हुई है। सपा कांग्रेस में सीटों की डील डन हुई, दोनों ही दलों ने मास्टर प्लान पर अब काम करना भी शुरू कर दिया है और ऐसा प्लान है जो बीजेपी को उसी के पुराने खेल से मात देने की तैयारी है। तो प्लान क्या है, आइए आपको दिखाते हैं जल्दी से, आखिर किस प्लान पर काम हो रहा है। छोटे दलों का इंडिया गठबंधन की तरफ झुकाव देखने को मिला है। दरअसल जैसे ही कांग्रेस और सपा में सीटों के बंटवारे पर मोहर लगी, वैसे ही छोटे दल जो बीजेपी के साथ नहीं जाना चाहते थे, उन्होंने इंडिया गठबंधन की तरफ अपना रुझान दिखाना शुरू कर दिया, यानी इंडिया गठबंधन के साथ चुनावी मैदान में उतरने के लिए तैयार है। अब दूसरा बड़ा पॉइंट आपको दिखाते हैं, समाजवादी पार्टी के संपर्क में कई छोटे दल हैं। इस वक्त जो खबर है निकलकर सामने आ रही है, समाजवादी पार्टी के संपर्क में कई छोटे दल हैं। ये वो दल हैं जिनका अपने या फिर यूं कहें कि जिले में खासा प्रभाव है, अपना इलाका या जिला, वहां पर ये अच्छा खासा प्रभाव रखते हैं। 80 लोकसभा सीटों पर प्रभाव भले ये न रखते हों, लेकिन अपने अपने लोकसभा क्षेत्र में इनका अच्छा खासा प्रभाव है, ये इनके संपर्क में है। अब तीसरी बड़ी बात आपको बताते हैं, सपा लड़ा सकती है अपने सिंबल पर चुनाव, ये भी एक तैयारी है अंदर खाने। खबर दरअसल ये सामने आ रही है कि अखिलेश यादव इनमें से कई नेताओं को अपने पार्टी सिंबल पर चुनावी मैदान में उतार सकते हैं, यानी कि सिंबल समाजवादी पार्टी का, लेकिन चुनाव लड़ेंगे छोटे दल के नेता। अब सवाल उठता है कि इन छोटे दलों में वो कौन-कौन से प्रमुख दल हैं जो समाजवादी पार्टी के संपर्क में। आइए आपको दिखा देते हैं, इस आधार पर आप समझ पाएंगे कि इन छोटे दलों का आधार क्या है। सबसे पहले देखिए, महान दल केशव देव मौर्य की पार्टी, टीएमसी ललितेश पति त्रिपाठी, उनकी, क्योंकि टीएमसी का यहां पर यही चलाते हैं, एक तरीके से मजबूत करने का काम पार्टी के लिए करते हैं। चंद्रशेखर रावण भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी से। तो सपा के संपर्क में ये कुछ प्रमुख दल हैं और उनमें से ये तीनों दल जो हम आपको दिखा रहे हैं, यानी कि महान दल, टीएमसी और आजाद समाज पार्टी है जो कि इनके संपर्क में है। अब केशव देव मौर्य की पार्टी जो है वो शाक्य सैनी मौर्य और कुशवाहा समाज की पार्टी मानी जाती है और साथ ही आगरा के आसपास के इलाकों में इनकी अच्छी खासी सियासी पकड़ मानी जाती है। टीएमसी नेता ललितेश पति त्रिपाठी, ये जो बीच में आप देख रहे हैं, कांग्रेस से पूर्व विधायक रहे हैं, UP के भूतपूर्व सीएम कमलापति त्रिपाठी के परपौत्र हैं, परपोते, UP की सियासत के प्रतिष्ठित परिवार से आते हैं और साथ ही कांग्रेस के टिकट पर साल 2012 में मिर्जापुर की मड़िहान विधानसभा सीट से विधायक भी रह चुके हैं। चंद्रशेखर रावण एक जाना पहचाना चेहरा, बड़ा नाम भी है UP में और इनकी पार्टी को दलितों की पार्टी कहा जाता है। ऐसे में ये तीनों समाजवादी पार्टी के संपर्क में फिलहाल हैं और हो सकता है कि इन्हें सपा अपने सिंबल पर चुनाव लड़ा दे या फिर अपने कोटे से एक सीट दे सकती है ताकि बीजेपी को UP में करारी शिकस्त दी जा सके। लेकिन यहां सवाल यह भी उठता है कि इन दलों का इंडिया गठबंधन में जाने से बीजेपी को क्या खतरा हो सकता है, कैसे ये किसी भी पार्टी को जिता या फिर हरवा सकते हैं, चलिए वो भी जान लेते हैं आखिर कैसे, किस आधार पर। तो देखिए, पहला, छोटे दलों का जातियों पर अच्छा खासा प्रभाव है। इन छोटे दलों का दरअसल अपने अपने जातियों पर यह प्रभाव नजर आता है। जैसे महान दल का हमने जिक्र किया, शाक्य, सैनी, मौर्य, कुशवाहा समाज, उन पर प्रभाव। और यानी मान लीजिए कि अगर ये किसी पार्टी के उम्मीदवार को समर्थन देते हैं तो इनके वर्ग का जो वोट है वो उसी कैंडिडेट को पड़ेगा, यानी इससे इनके जीतने की संभावना बढ़ जाएगी। दूसरी बड़ी बात, अपने अपने जिलों में इनकी अच्छी पकड़ है। जितने भी जिले जहां से ये आते हैं, ये भले ही किसी पार्टी को ज्यादा सीटों पर जीत ना दिला सकें, लेकिन अपने कोर वोट बैंक की मदद से किसी भी लोकसभा सीट पर किंग मेकर की भूमिका निभा सकते हैं। तीसरी बड़ी बात देखिए, समर्थन देकर जीत में अहम भूमिका ये निभा सकते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। कुछ ऐसा ही हाल इन छोटी पार्टियों का है, यानी ये दिखने में बूंद की तरह है, लेकिन बूंद बूंद से किसी की भी गगरी भर सकते हैं। यानी इन्हें नजरअंदाज करना किसी भी पार्टी को भारी पड़ सकता है। और यही वजह है कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस इन छोटे दलों को साथ लेकर बीजेपी के किले में सेंधमारी के प्लान पर काम कर रही है।